हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी को स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Security Steps Needed कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। इस तरह के आप लोग को भी अकाउंट में प्रॉब्लम चल रहा है, कैसे इसको ठीक करेंगे, इसमें कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट लगता है और कौन-कौन सी इसमें यूज करना होता है कि आपका आईडी ओपन होगा। तो देखिए, सबसे पहले इस आईडी को ओपन करने के लिए name, date of birth, mobile number, Gmail, ये सब आपको होना चाहिए। अगर आपको नहीं रहता है तो आप आईडी ओपन नहीं कर सकते हैं। देखिए, नेम और date of birth क्यों, अगर आप अकाउंट लॉकेट में चला जाता है, चाहे हैक हो जाता है, तो आईडी ओपन करने के लिए, रिकवर करने के लिए कुछ प्रूफ देना होता है, जैसे Aadhaar card, PAN card, voter ID card, identity card, ये सब आपको देकर अपना अकाउंट रिकवर कर सकते हैं। नेम और date of birth Aadhaar card से मैच करता है। अगर आपको नहीं मैच करता है तो आप आईडी ओपन नहीं कर सकते हैं। अगर आपको मैच करता है तो आप आसानी से ओपन कर सकते हैं। तो ऐसे इस वीडियो में बात करेंगे Security Steps Needed कैसे ओपन करना होता है, आज की इस वीडियो में फुल डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रूपेश कुमार, आप देख रहे हैं rkhelps2 में। तो सबसे पहले मैं चलता हूं मोबाइल के स्क्रीन पे और किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व करना होता है आप लोग इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोग को इस तरह के अकाउंट में प्रॉब्लम चल रहा है Security Steps Needed, ये काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम चल रहा है, इस आईडी को ओपन कैसे करते हैं। देखिए, अगर आप लोग को भी इस तरह के प्रॉब्लम चल रहा है तो कैसे ओपन कीजिएगा। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना है, यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक होते ही आपको फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद सीधे आपको यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है। तो चलिए यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेते हैं और जैसे आपको बताएंगे उसी तरह से आपको भी ओपन करना होगा, तब जाके आपको आईडी ओपन होगा। ये नहीं कि जैसे मैं बताता हूँ उस तरह से नहीं कीजिएगा तो आपको आईडी ओपन नहीं होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल दिए। आईडी पासवर्ड डालने के बाद सीधे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाता है। आप लोग को भी आईडी में इस तरह से प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो इस आईडी को कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो इस आईडी को प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे नेक्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस तरह के क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो एक ऑप्शन आपको आ रहा है confirm this is your account, review the login back to normal. तो सबसे पहले इस तरह के आ रहा है तो लॉगिन हो रहा है आईडी, लेकिन आपको ओपन नहीं कर पा रहे हैं, यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कंफर्म इट यू, आपको यहाँ पे आइडेंटिटी योर कमेंट, दूसरा ऑप्शन आ रहा है अपलोड आईडी, आपको यहाँ पे सेकेंड दो ऑप्शन आ रहा है। अगर आपको यहाँ पे Mobile number पे जा रहा है कोड, मान लीजिए आपको Gmail पे कोड जा रहा है तो उसके लिए भी तो Mobile number पे ओटीपी मिल जाएगा, Gmail पे भी ओटीपी मिल जाता होगा, लेकिन यहाँ पे आइडेंटिटी योर कमेंट का ऑप्शन आ रहा है, अपलोड आईडी का ऑप्शन आ रहा है। मान लीजिए आपको यहाँ पे कुछ भी ऑप्शन नहीं आता है, उसके लिए मैं वीडियो बना दिया हूँ, आपको आई बटन पे लिंक मिलेगा, ऐसे वीडियो को डिस्क्रिप्शन भी लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग कंप्लीट वीडियो वॉच कीजिए और अपना प्रॉब्लम सोल्व कर सकते हैं। अब रही बात यहाँ पे किसी का होता है कि Mobile number पे ओटीपी जा रहा है लेकिन Mobile number है वो खो गया है, Gmail पे भी ओटीपी जा रहा है लेकिन Gmail भी खो गया है, लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको आई बटन पे लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग कंप्लीट वीडियो वॉच कीजिए और अपना प्रॉब्लम सोल्व कर सकते हैं। तो इसको प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए यहाँ पे आइडेंटिटी योर कमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके सीधे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा। जो भी आप लोग कमेंट किए थे, जो भी आप लोग को पास कमेंट आया था, उस कमेंट को यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सीधे नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाला ऑप्शन आपको आ रहा है, तो नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे देखिए नॉट अवेलेबल बताया, मतलब यहाँ पे कई बार आप लोग इसमें यूज कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे नॉट अवेलेबल बताएगा, मतलब आपको यहाँ पे फीडबैक सेंड नहीं हो रहा है। तीस वाला एप्लीकेशन अभी देखिए यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया है। तो इसको प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए यहाँ से आपको इसको स्क्रीनशॉट डायरेक्ट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद सीधे यहाँ से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद आपको यहाँ पे सीधे Gmail एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरह से ऑप्शन है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए कंपोजिंग Gmail वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा। उसके बाद टू यहाँ पे नज़र मारा है, इसको यहाँ पे फेसबुक लिखना है। इस तरह के Gmail आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग Gmail और उसके बाद सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट में जो आपको प्रॉब्लम रहेगा तो आपका प्रॉब्लम है security step need, step need, इस तरह के प्रॉब्लम है। उसके बाद आपको यहाँ कंपोजिंग Gmail, कंपोजिंग Gmail पे लिखना है hello friends, hello Facebook team. देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से फीडबैक लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए हेलो फेसबुक टीम, उसके बाद आपको आईडी नेम, user name रहेगा, date of birth रहेगा, Mobile number, Gmail. देखिए Mobile number वही डालिएगा जो आपको फेसबुक आईडी में ऐड है और Gmail भी वही डालिएगा जो आपको ऐड है। अगर आपको ऐड नहीं है फिर भी आप एक न्यू Gmail यहाँ पे डाल दीजिएगा। इस तरह के फीडबैक करने के बाद आपको ऊपर की साइड में एक ऑप्शन आ रहा होगा, इस वाला लाइन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही एक ऑप्शन आपको पास आ रहा होगा अटैच फाइल वाला ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा। जो भी आप लोग अभी स्क्रीनशॉट लिए उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर की साइड में सेंड वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप लोग क्लिक करते हैं तो आपको फीडबैक सेंड हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेंड हो जाने के बाद आपको छः घंटे बाद आपको आईडी लॉगिन कर लेना है। छः घंटे के बाद आईडी आपको सक्सेस रिकवर हो जाएगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए छः घंटा हो जाने के बाद आपको आईडी कैसे लॉगिन करना है, उसके लिए आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, उसमें सर्च कीजिएगा Facebook dot com. Facebook dot com करने के बाद उसमें आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कीजिएगा, आपको भी आईडी सही सलामत लॉगिन हो जाएगा। आशा करता हूँ फ्रेंड आप लोग को वीडियो समझ में आया होगा। मान लीजिए आप लोग को वीडियो नहीं समझ में आया तो शुरू से एंड तक देख लीजिए, आपका भी आईडी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। काफ़ी दिनों से आप लोग परेशान होंगे, अभी तक आईडी ओपन नहीं हुआ तो कैसे ओपन करेंगे, तो उसके लिए आपको शुरू से एंड तक वीडियो देखना है, तब जाके आपको आईडी रिकवर होगा। जैसे मैं बताता हूँ उस तरह से आप लोग कीजिए, आपको भी आईडी रिकवर हो जाएगा। मान लीजिए आप कई सारे दिनों से, कई दिनों से कई लोगों को आईडी रिकवर नहीं हो रहा है, फेसबुक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप लोग इंस्टाग्राम पे आइए, आपको भी आईडी रिकवर हो जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे फेसबुक से रिलेटेड काफ़ी सारा अपडेट मिलता रहता है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिलहाल आज मैं यहीं तक रहने देता हूँ, तब तक के लिए thank you, all the best, bye bye.